कहाँ से कर रहे हैं आप हिंदुओं को? एक Mohan Bhagwat का आपने बयान नहीं सुना?
अरे वो भी तो बोल रहे हैं कि ये पंडितों ने बनाया है, भगवान ने नहीं बनाया।
नहीं नहीं, सुन लीजिए मेरी बात, सुनिए मेरी बात तो सुन लीजिए। तो पंडित हिंदू नहीं है? मैं आपसे पूछता हूँ, पंडित हिंदू है या नहीं है?
अरे जाति जाति तो खत्म कर रहे हैं वो लोग।
मेरी बात सुनिए, अगर जाति खत्म करनी है तो सरकार ऑफिशियली तौर पर करे ना। क्योंकि अब आप देख लीजिए, अब तो हिंदू के बच्चों को यह कहा जाता है कि हाथ में हथियार उठा लो। सुन लीजिएगा कितनों के स्टेटमेंट सामने आए कि हाथों में हथियार उठा लेने चाहिए हिंदुओं के बच्चों को। एक नेता सामने आकर ये नहीं कहता कि हिंदू के बच्चे को कलम उठाना चाहिए। क्या हिंदू का बच्चा हाथ में कलम उठाकर ताकत से नहीं लड़ सकता? आपको इस देश का चौथा स्तंभ कहा जाता है, आप कलम पे भरोसा करते हैं या हथियार पर? मैं आपसे पूछना कर चाहता हूँ। आप एक बात मुझे बताइए, आप किसी एक जाति धर्म मजहब को टारगेट करेंगे तो क्या किसी को ठेस नहीं पहुंचेगी? ये लोग सरकार को तत्कालीन इनके ऊपर देशद्रोह या राजद्रोह का मुकदमा दर्ज करना चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग देश के अंदर आंतरिक दंगों को बढ़ावा देते हैं। क्यों?
क्या भड़का क्या कहेंगे Baba Ramdev को आजकल हिंदू मुस्लिम और धर्म को लेकर बहुत टारगेट कर रहे हैं।
देखिए रामदेव जी के आप देख ही रहे हैं कंपनी के शेयर भी नीचे जा रहे हैं, तो अब काम वापस से मुझे लग रहा है वही आ जाएगा जो पहले करते थे, तो इसीलिए वही करना शुरू कर दिया अभी से। ये लोग धर्म संसद की आड़ में जो है एक धर्म के खिलाफ, एक मजहब के खिलाफ, ये लोग कुछ लोग जो हैं, कुछ चुनिंदा लोग हैं, चिन्हित लोग हैं जो नफरत फैलाने का काम करते हैं। चाहे आप उसमें नरसिंहानंद सरस्वती को ले लीजिए, चाहे रामदेव को ले लीजिए। और रामदेव का बयान किसी से भी छिपा नहीं है, चाहे वो डॉक्टर्स को लेकर हो, चाहे महिलाओं को और बहन बेटियों को लेकर हो। डॉक्टर्स को लेकर रामदेव का क्या बयान था आप सभी के सामने था, था या नहीं था? डॉक्टर्स को लेकर जब इसने कोरोना के समय में बोला था, उसके बाद इसने बोला कि मुझे महिलाएं बिना वस्त्र के भी अच्छी लगती हैं, तो इनका जो है दिमाग जो खराब हो गया। अब ये इस्लाम को लेकर बोले हैं, ये बोले हैं कि पांच वक्त की नमाज अदा करने के बाद ये जो मुसलमान लोग हैं ये बहन बेटियों को उठाते हैं, आतंकवादी बनते हैं, सब कुछ जायज़ है। एक बात बताइए, ये कहकर इन्होंने वो जो देश के तमाम स्वतंत्रता सेनानी थे, चाहे वो अशफाकुल्ला खां हो, चाहे फिर वो अब्दुल कलाम आज़ाद हो, चाहे मीर उस्मान अली हो, चाहे बहादुर शाह जफर हो, तम, तमाम सभी लोगों का, स्वतंत्रता सेनानियों को अपमानित करने का काम किया है। क्या अब्दुल कलाम आज़ाद इस प्रवृत्ति के थे? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। देश के चाहे हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, हर एक व्यक्ति अब्दुल कलाम आज़ाद का सम्मान करता है नहीं करता है? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप एक पत्रकार हैं, भले ही आप लोग की विचारधारा एक अलग अलग हो सकती है, लेकिन अब्दुल कलाम आज़ाद को तो हर एक सम्मान करता है ना व्यक्ति, अशफाकुल्ला खान को हर एक व्यक्ति सम्मान करता है नहीं करता है उनका? तो आप एक बात बताइए, थे तो वो भी मुस्लिम, तो आपने ये कहकर उन तमाम लोगों को अपमानित करने का काम किया है, लेकिन देश की सरकार सबसे बड़ी तमाशीन बन के बैठी रही। वो देश की सरकार जो इस प्रकार के जो बयान देने वाले बाबा हैं उनको उठाकर जेल में बंद नहीं किया, इसका मतलब ये है कि स्वतंत्रता सेनानियों का अपमान सरकार खड़े होकर खुद दिखवा रही है।
हिंदू मुस्लिम करने से शेयर बढ़ जाएंगे क्या बाबा के?
एक बात आप मुझे बताइए, नहीं नहीं बाबा के शेयर नहीं बढ़ेंगे, बाबा का काम अब क्या है ना, अब आप ये समझ लीजिए बिजनेस तो ठप होता जा रहा है धीरे धीरे, फिर बाबा के पास काम क्या बचेगा?
हाँ,
अभी ये जो संत परमहंस हंस है, जो कॉमेडी बाबा जो है, अभी आप इसको देख लीजिए, ये एक और कहता है हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, दूसरी ओर ये इंटरव्यू दे रहा है मुस्लिम पत्रकारों को और वीडियो भी डाल रहा है। बच्चे आए हैं दिल्ली से, इनके चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, ऐसे करके वीडियो डाली है बाबा ने। अब आप सोच लीजिए, तो बाबा का काम सिर्फ टी आर पी बटोरना है।
मुसलमान कहाँ से होता है?
हाँ जी, नहीं आप कैसी बात कर रहे हैं, ये बी जे पी वालों से आप ये सवाल करेंगे ना जो इस तरीके की बात करते हैं हिंदू राष्ट्र वाली।
लेकिन बाबा रामदेव हिंदू राष्ट्र के जो न्यू है मजबूत कर रहे हैं।
दूसरी बात ये दूसरी बात ये मैं रामदेव से यही पूछना चाहता हूं कि ये मुझे बताइए कि शाहनवाज हुसैन शाहनवाज हुसैन भी मुस्लिम है क्योंकि मुख्तार अब्बास नकवी, फिर तो वो भी यही काम करते होंगे, तो सरकार उनको बी जे पी की पार्टी में रहते हुए अब तक पार्टी में कैसे हैं?
हाँ नहीं, हिंदू राष्ट्र
और शाहनवाज हुसैन सुन लीजिए, ये जो बयान दिया गया है तमाम मुसलमानों के लिए दिया गया है, सुन लीजिए, ईसाइयों के लिए भी बोला गया, मैं बता रहा हूँ, लेकिन पांच वक्त की नमाज अदा करने का काम तो शाहनवाज हुसैन भी करते हैं, मुख्तार अब्बास नकवी भी करते हैं।
ईसाइयों को भी टारगेट किया उसने,
तो मुख्तार अब्बास नकवी तो भारतीय जनता पार्टी के अंदर है, शाहनवाज हुसैन भारतीय जनता पार्टी के अंदर है, तो अब तक ये लोग कोई जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं सामने आकर?
हिंदू राष्ट्र का भी झंडा उठा लिया ना बाबा ने भी।
एक बात आप मुझे बताइए, आप हिंदू राष्ट्र के लिए क्या क्यों जनता को पागल बना रहे हैं? क्या हिंदू राष्ट्र का सपना अमित शाह का इकलौता बेटा जैसा नहीं देखता? क्या हिंदू राष्ट्र का सपना शिवराज सिंह चौहान का बेटा नहीं देखता? क्या हिंदू राष्ट्र का सपना स्मृति ईरानी नहीं देखती या उसके बच्चे नहीं देखते?
अच्छा, ऐसे बयान से किसका फायदा होता है?
बताइए। बी जे पी का
क्या फायदा, कैसे?
जितना हिंदू मुस्लिम होगा उतना वोट मिलता है।
तो बा,
हाँ, तो लोग लोग ना मूर्ख है,
क्यों?
बाबा बी जे पी के थोड़ी है बाबा,
कौन बाबा बी जे पी के क्यों नहीं है?
कैसे
अगर बाबा बी जे पी के नहीं होते तो अब तक जेल के अंदर बंद होते। ये बात आप समझ लीजिए।
बाबा योग सिखाते हैं, योग सिखाते हैं, योग गुरु हैं।
योग भी
आप सीखने गए हैं योग? कितनी बार सीखने गए हैं आप योग?
टीवी चैनलों पे भी सिखाते हैं वो,
टी वी पे तो सिखा रहे थे।
टी वी पे कौन से चैनल पर आता है उनका प्रोग्राम?
लाइव चलता उनका योग सिखाते हुए।
कौन कौन से उस पर आता है?
कई चैनलों पे आके
अभी अभी ये जो वहां पर गए थे धर्म संसद में, वहां योग सिखा रहे थे?
अरे वहाँ
एक मिनट एक मिनट मेरी बात सुन लीजिए, जो योग सिखाता है वो बाबा कहलाता है?
अच्छा
योग गुरु, योग गुरु बाबा राम,
अरे मैं क्या बोलता हूँ, आपने बोला कि वो योग सिखाते हैं, योग सिखाने वाला बाबा कहलाता है?
योग गुरु नाम लिखा था, योग गुरु बाबा रामदेव।
अच्छा, लोग क्यों नहीं समझ रहे हैं, लोग क्यों उनके बातों में आ जाते?
मेरी बात सुनिए, लोग क्यों, लोग बातों में क्या आ जाएंगे? आप एक बात मुझे बताइए, आप किसी एक जाति धर्म मजहब को टारगेट करेंगे तो क्या किसी को ठेस नहीं पहुंचेगी?
हाँ,
ये लोग सरकार को तत्कालीन इनके ऊपर देशद्रोह या राजद्रोह का मुकदमा दर्ज करना चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग देश के अंदर आंतरिक दंगों को बढ़ावा देते हैं।
क्या भड़का रहे हैं क्या कि धर्म को इधर?
क्योंकि बिल्कुल एक बात आप मुझे बताइए, अगर आप मुझे गलत कहेंगे तो एक ये स्वाभाविकता है कि निश्चितता है कि मैं भी आपको गलत बोलूंगा, है नहीं है? अगर आप मुझे गाली देंगे तो मैं भी आपको गाली दूंगा, क्योंकि टिट फॉर टैट एक कहावत है, जैसे को तैसा। तो आप अगर किसी जाति धर्म और मजहब के खिलाफ बोलेंगे तो वो भी आपके धर्म जाति और मजहब के खिलाफ बोलेगा, तो इससे दोनों धर्म के बीच जो है वो नफरत की दीवार पैदा होगी। ये रामदेव कभी सामने आकर ये नहीं कहता कि देश को एक होकर अमेरिका से लड़ना चाहिए, चाइना से लड़ना चाहिए, जापान से लड़ना चाहिए।
हिंदुओं को एक कर तो रहे हैं वो, हिंदुओं को एक कर रहे हैं।
कहां से कर रहे हैं आप हिंदुओं को एक? Mohan Bhagwat का आपने बयान नहीं सुना?
अरे वो भी तो बोल रहे हैं कि ये पंडितों ने बनाया है, भगवान ने नहीं बनाया।
नहीं नहीं सुन लीजिए मेरी बात, सुन मेरी बात तो सुन लीजिए। तो पंडित हिंदू नहीं है? मैं आपसे पूछता हूं, पंडित हिंदू है या नहीं है?
अरे जाति जाति तो खत्म कर रहे हैं वो लोग।
मेरी बात सुनिए, अगर जाति खत्म करनी है तो सरकार ऑफिशियली तौर पर करे ना, सरकार ऑफिशियली तौर पर करे।
दीवार
हिंदुओं को जगा रहे हैं बाबा,
को कैसे जगा रहे हैं हिंदुओं को?
तो सत्तर साल से।
नहीं, एक बात आप मुझे बताइए, क्या सत्तर साल से हिंदू का बेटा डॉक्टर नहीं था, इंजीनियर नहीं था, आई ए एस नहीं था, I P S नहीं था?
हिंदू सो रहे हैं।
तब का तो मुझे पता नहीं, लेकिन आपका मैं आपको बता देता हूं कि अब आप देख लीजिए, अब तो हिंदू के बच्चों को यह कहा जाता है कि हाथ में हथियार उठा लो। सुन लीजिएगा कितनों के स्टेटमेंट सामने आए कि हाथों में हथियार उठा लेने चाहिए हिंदुओं के बच्चों को। एक नेता सामने आकर ये नहीं कहता कि हिंदू के बच्चे को कलम उठाना चाहिए। क्या हिंदू का बच्चा हाथ में कलम उठाकर ताकत से नहीं लड़ सकता? आपको इस देश का चौथा स्तंभ कहा जाता है। आप कलम पे भरोसा करते हैं या हथियार पर? मैं आपसे पूछना कर चाहता हूँ, कलम पे भरोसा रखते हैं ना, तो आप क्या कहते हैं अपने बच्चों को भी, अपने परिवार के लोगों को भी कि आप कलम पे भरोसा करिए, यही बोलते हैं ना?
नहीं, कलम पे, कलम।
क्या आपने कभी किसी को बोला है कि भाई आप हथियार पे भरोसा करिए? तो रामदेव जैसे लोग जो हैं हिंदू मुसलमान के बीच एक नफरत को पैदा करने का काम क्या कर रहे हैं।
सिराज ने तिलक नहीं लगवाया, उमरान मलिक ने तिलक नहीं लगवाया, उस पर बवाल कर दिया कि तिलक क्यों नहीं लगवा रही है।
एक बात आप मुझे बताइए, कोई व्यक्ति तिलक लगवाता है नहीं लगाता है? अब आप एक बात मुझे बताइए, अब देश के अंदर अगर कोई प्रोग्राम है मुस्लिम भाइयों का और वहाँ हिंदू पहुँचते हैं, तो अगर वो हिंदू नहीं लगाता अपने सर पे टोपी, तो आप उसको क्या कहेंगे? क्या कहेंगे कि मतलब वो किसी धर्म से नफरत करता है?
हम्म कह रहे हैं कह रहे हैं ये पाकिस्तान नहीं है, ये हिंदुस्तान है।
नहीं नहीं, कैसी बात आप करें, मेरी बात सुनिए, सबका अपना अपना एक धर्म है।
हम्म हम्म
अब आप जब गुरुद्वारे में जाते हैं तो आपको अपने सर को ढकना ही पड़ेगा, आपको अपने सर को ढकना ही पड़ेगा।
हम्म
ये एक गुरुद्वारे की एक परंपरा है कि हर एक, चाहे बहन हो, चाहे बेटी हो, चाहे माताएं बहनें हो, चाहे भाई हो, एक छोटा सा बच्चा भी क्यों ना हो, वो अपने सर को ढकने के लिए जाता है। क्योंकि जब आप वाहिगुरु के पास जाते हैं, है ना, तो आप इसको क्या कहेंगे कि वो आप जबरदस्ती आपके ऊपर करवाया जा रहा है, आप अपनी इच्छा के अनुसार जा रहे हैं। दूसरी बात यह है कि कोई व्यक्ति अगर तिलक लगवाता है या नहीं लगवाता है, कोई टोपी पहनता है या नहीं पहनता है, आप उससे उसकी देशभक्ति का या उसके राष्ट्रवादी होने का प्रमाण नहीं दे सकते हैं।
जब महंगाई बढ़ रही है, सब मुद्दे क्यों आ गए अचानक से?
महंगाई को छिपाने के लिए ये सब मुद्दे लाए गए हैं ताकि लोगों का ध्यान जो है वो भटकाया जा सके। जय हिंद जी।
बाबा का जो शेयर है वो डाउन हो गया है।
बाबा का शेर नीचे आ गया है, जब देश में इस प्रकार की नफरत फैलाएंगे तो यही हाल होगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
तो।